नमस्कार, Manju Canteen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे व्रत के लिए sabudana kheer. ये बहुत ही टेस्टी बनता है और हेल्दी तो होता ही है। ये इतना ज़्यादा टेस्टी होता है कि आप बिना व्रत के भी खा सकते हैं। तो इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें कुछ तैयारी करनी पड़ती है। पहले से साबूदाना ले लेंगे, उसको अच्छा तीन चार पानी धो लेंगे। इसमें बहुत सारे स्टार्च होते हैं, उसको हमें निकालना होता है। तीन चार पानी धो लेने से यह साफ हो जाएगा। उसके बाद हम साफ पानी में इसको भिगो के रखेंगे। तो पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, पानी इतना डालना है साबूदाना डूबने के बाद एक इंच पानी ज़्यादा रहना चाहिए। फिर इसको हम तीन घंटे के लिए ढककर छोड़ देंगे। तीन घंटे के बाद साबूदाना अच्छा फूल जाएगा। फुल क्रीम दूध को हम अच्छा उबाल लेंगे। थोड़ा ड्राई फ्रूट काट लेंगे। आप कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, बादाम, काजू, पिस्ता। अब हम बनाना शुरू करेंगे। इसको बनाने के लिए कढ़ाई या पैन ले लेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स को डालकर इसमें थोड़ा भून लेंगे। जब ये भून जाएगा तो ड्राई फ्रूट्स को हम निकाल के रख देंगे। अब इसमें भिगोए हुए साबूदाना डालेंगे। साबूदाना को डालकर हम भूनेंगे। थोड़ी देर भूनने के बाद साबूदाना का कच्चापन निकल जाएगा और साबूदाना थोड़ा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। फुल क्रीम दूध हम इसमें उबला हुआ डाल देंगे। अच्छा मिलाएंगे, थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहेंगे। जब ये अच्छा गाढ़ा हो जाएगा, अच्छा पक जाएगा, तब हम इसमें चीनी स्वाद अनुसार डाल देंगे। आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल दें। अब जो हमने ड्राई फ्रूट्स को भूना था उसको भी डाल देंगे। थोड़ा किशमिश डाल देंगे। आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। तो अच्छा चलाएंगे, मिक्स करेंगे, रेडी हो जाएगा हमारा साबूदाना का खीर। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग करेंगे। तो इसको आप बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। Thanks.